प्रीमे, प्रीमे कटिक पतंग कहा मिल रही है, पताओ, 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 पकड़ लिया, सुबार से बिटुआ, पतंग पतंग करके मेरी चान खा रहा है, प्रीमे मिल गए, इसलिए अच्छी है, नहीं तो मेरी जेब का दिवार निकल जाओ, पतंग के बिल्कुल नहीं दूँगा, देक्षना मंत्र बने वाली की होती है, पतंग पकड़ने वाली की होती है, आजो, बैल की तरह जब मैं यहाँ खड़ा हूँ, तो मा को क्यो बुला रहा है, गजए की ओलाद, आख्री बार देख लेके, आख्री बार क्या है, कोई बोलता है कि नीचे देख और तू बोलता है कि मां आखरी बार देखिए तुम रोंका भागल खुते ने काता है दिमाग फिर गया क्या अरे पतंग लेके चुप-चुप नीचे आना अरे ये क्या पाजू से आने वाली आवाज नीचे से आ रही है बापा पतंग उड़ गई है पकड लो चुले इस पोजिशन में मैं पतंग की फिकर करू ससर केनाती अब पतंग पकडने की कोशिश की तो यम्राज मेरी घर्दल पकड लेगा पाप्रे अबे तुमार ये पतंग पतंग केके अम ये पतंग की तरह हवाना उड़ा लिया करने का मतलब पंडिजी गराम ना सकते हैं ये के लिगे तो ज़रूर मर जाएंगे ये पंडिजी आप पंडिजी आप परेशान मत हो ये क्यों परेशान ना हूँ अब इस निधर के अउलाद तुम यहारा खड़ा रहेगा तो बनाते लेगा अबे मेरी धोटी कीली हो रही है तुम अपनी धोटी निकालो पंडिजी भाई दोटी क्यों निकालो अरे जाहिया तो पहना है ना अब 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 भू होज़ा है लेकि तुम जाहूं यहार बोटी जी भीरे जीरे जले के आजाओ आजाओ चलो ए पंडिजी ओकर भी महारे अपनी मृत्तीयों जान नहीं पाया था यह ता बेर लागरा जी के घर में शाधी करवाने एंथी ज़्या मिलने वाली थी पांच अब तग्स पिदोंग के चक्कर में प पंडित जी मैंने शादी किया है हमें मंतर पर के आशिरवाद दोगे तो पूरे दस जार देंगे दस जार अभी